अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome in Binish ka Tiffin। आज Binish ka Tiffin में क्या बनने जा रहा है, आज मैं आपके साथ एज़ यूजुअल बहुत ही ज़बरदस्त सी रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ, जो कि है kabab khara masala। और ईद भी तकरीबन करीब ही है, तो इस रेसिपी को ईद पर आप ज़रूर बनाइएगा। इंशाल्लाह आप सब लोगों को बहुत पसंद आएगी, बहुत ही डिफरेंट स्टाइल से है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं kabab khara masala की रेसिपी कि हम इसको किस तरह से बनाएंगे। मैंने एक पाव चिकन का कीमा लिया है। आप इसको ईद पर या वैसे भी आप इसको मटन और बीफ में भी ट्राई कर सकते हैं। फ़िलहाल मैं यहाँ पर इसको चिकन में बना रही हूँ। अगर चिकन में जो लोग बनाना चाहें उसको चिकन में भी रेसिपी को फॉलो करके ट्राई ज़रूर कीजिएगा। चिकन के कीमे को मैंने चॉपर में डाल दिया है। अब इसमें हम कुछ स्पाइसेस ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने सीख कबाब मसाला लिया है, किसी भी अच्छे ब्रांड का ले सकते हैं। वन टेबल स्पून मैंने सीख कबाब मसाला लिया है, हाफ टी स्पून लहसुन पाउडर लिया है, आप पेस्ट भी ले सकते हैं। और टू टेबल स्पून मैंने ब्रेड क्रम्स लिए और एक छोटे साइज़ की हरी मिर्च भी ऐड कर देंगे। इन सब चीज़ों को हम चॉपराइज़ कर लेंगे अच्छे से ही। हमने चॉपराइज़ कर लिया है। अब हम हाथ में ऑयल लगा के थोड़ा सा और इसको सीख कबाब की शेप दे देंगे। इस तरह से हम ये सारे कबाब रेडी कर लेंगे। अब हम नेक्स्ट स्टेप करते हैं। यहाँ पर मैंने एक पैन लिया है और उसमें वन टेबल स्पून साबुत धनिया रोस्ट करेंगे। साबुत धनिया थोड़ा सा रोस्ट होने लगे तो हम इसमें वन टीस्पून ज़ीरा ऐड करेंगे और उसको भी अच्छे से साबुत धनिया के साथ रोस्ट कर लेंगे। अब ये रोस्ट हो गया है, इसको हम मोटा मोटा कूट लेंगे। जो साबुत धनिया और ज़ीरा लिया था उसको कूट के रख दिया है। कबाब भी रेडी कर लिए हैं। अब हम कबाब खड़े मसाले का मसाला रेडी कर लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक पॉट में वन फोर्थ कप ऑयल लिया है और उसमें कुछ साबुत सारे जो गरम मसाले होते हैं वो ऐड करेंगे। मैंने लाल गोल मिर्चें लिए हैं छः से सात अदद, दो बड़ी इलायची लिए हैं, तीन छोटी इलायची लिए हैं, दो दालचीनी की स्टिक लिए एक एक इंच की, और दस से बारह लौंग लिए हैं और दस से बारह काली मिर्चें लिए। इन सब चीज़ों को हम ऑयल में ऐड कर देंगे और साथ ही हम टू टेबल स्पून कुटा हुआ लहसुन अदरक ऐड कर देंगे और एक मिनट के लिए भून लेंगे। अब हम इसमें एक बड़े साइज़ का टमाटर ऐड कर देंगे। अगर आपको ग्रेवी ज़्यादा रखनी है तो टमाटर की क्वांटिटी थोड़ी सी बढ़ा दें। अब हम इसमें कुछ पाउडर्ड मसाले ऐड करेंगे। यहाँ पर मैंने वन टीस्पून सॉल्ट लिया है, थ्री टेबल स्पून धनिया पाउडर लिया है और वन टेबल स्पून मैंने कुटी लाल मिर्च ली है। सॉल्ट और स्पाइस आप अपने मुताबिक कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें जो हमने रोस्ट किया था धन साबुत धनिया और ज़ीरा उसको कूट लिया था वो भी इसमें ऐड कर देंगे। अब साथ ही हम इसमें एक बड़े साइज़ की प्याज ऐड करेंगे। अब हम इसमें हाफ कप पानी ऐड कर देंगे और मसाले को भूनने के लिए रख देंगे। ये देखिए मसाला अच्छे से भुन गया है और ऑयल भी ऊपर आ गया है। अब हम इसमें एक कप पानी ऐड कर देंगे और जो हमने सारे कबाब रेडी किए थे वो इसमें ऐड कर देंगे। तो अब इन कबाब को ऐड करने के बाद स्पून बिल्कुल नहीं चलाना है क्योंकि कबाब टूट जाएंगे। इसको अब हम दस से बारह मिनट के लिए पकने के लिए रख देंगे। अगर आप बीफ या मटन में बना रहे हैं तो जितना उन दोनों को टाइम रिक्वायर्ड है उस टाइम तक के लिए रख दें। तो चलिए अब हम इसको पकने के लिए रख देते हैं। Kabab Khara Masala रेडी है, कबाब भी अच्छे से गल गए और मसाला भी अच्छे से भुन गया है। अब हम करते हैं फ्लेम ऑफ और इसको डिश आउट करके इसकी आपको फाइनल लुक दिखाते हैं। ये देखें कितने ज़बरदस्त लग रहे हैं और खाने में भी आपको इंतहाई बेहतरीन लगेंगे। इंशाल्लाह आप सब लोगों को बहुत बहुत पसंद आएंगे। आप चाहे इसको बीफ से बनाएं, मटन से बनाएं, चिकन से बनाएं, लेकिन एक बार ये रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत ही बेहतरीन बनेगी और बहुत ही क्विक बनने वाली रेसिपी है। तो चलिए, आपको अगर मेरी ये ज़बरदस्त सी kabab khade masale की रेसिपी पसंद आई है तो मेरी इस रेसिपी को लाइक करें और प्लीज़ प्लीज़ मेरे चैनल को भी ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब भी कर दें। इंशाल्लाह फिर मिलते हैं एक और न्यू ज़बरदस्त यमी रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिएगा। जब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।